Hello everyone, I hope you all are doing good in your studies. तो आप लोगों का फेवरेट क्वेश्चन की वीडियो लेके आ गई हूँ मैं। I know आप सब लोग बहुत ज़्यादा वेट कर रहे थे इस वीडियो का। क्वेश्चन मेरे को कॉल करके, मैसेजेस करके कि मैम ईएसआईसी के नर्सिंग ऑफिसर का रिजल्ट कब आ रहा है। सो देखो, ईएसआईसी का एग्ज़ाम जो है आपका हुआ था वो हुआ था सेवेंथ जुलाई को। सो, क्या होता है उससे पहले मैं आपको थोड़ा सा ये कह दूं कि प्लीज़ ईएसआईसी का जो एग्ज़ाम का रिजल्ट है वो तो आएगा ही ऑब्वियसली, पर आप अपनी प्रिपरेशन बाकी एग्ज़ाम्स की फुल ऑन रखिए। वैकेंसीज आपके सामने बहुत सारी हैं, जिपमर की वैकेंसी है, आरआरबी की वैकेंसी है, नॉर्सेट की थ्री थाउजेंड पोस्टें हैं, बहुत सारी वैकेंसीज आपके सर पे खड़ी हुई हैं। सो उनकी जो है प्रिपरेशन फुल ऑन रखिए। क्लियर। सेवेंथ जुलाई को आप लोगों का एग्ज़ाम हुआ था, ठीक है। जो सेवेंथ जुलाई को एग्ज़ाम हुआ था तो ये पैटर्न रहता है कि इनका जो रिजल्ट है विद इन ट्वेंटी फाइव से थर्टी डेज़ के बीच में हमें देखने को मिलता है। सो, देखो उस हिसाब से तो जो रिज़ल्ट है वो हमें फर्स्ट अगस्त के जो फर्स्ट अगस्त मतलब कि अगस्त फर्स्ट से लेके अगस्त सेवन तक के बीच में कभी भी रिजल्ट जो है रिलीज़ हो सकता है। मतलब अगस्त का फर्स्ट वीक जो आप लगा के चलो, फर्स्ट सेवन डेज़ जो है, फर्स्ट फाइव डेज़ जो है, उसमें कभी भी जो रिजल्ट है वो आउट हो सकता है। सो अगस्त में आपको रिजल्ट जो है देखने को मिल सकता है और ऐसा भी हो सकता है कि थर्टी वन या फिर थर्टी को आपको रिजल्ट देखने को मिल जाए, बट अभी तक के जो हायर चांसेस है ट्वेंटी फाइव थर्टी डेज़ का अगर हम लेके चले तो फर्स्ट अगस्त के फर्स्ट वीक में जो है ये टेस्ट आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। तो आपका रिजल्ट का तो क्लियर कर रही हूँ मैं यहाँ पे। अपकमिंग एग्जाम आपको मैं बता चुकी हूँ। नॉर्सेट का जो बच्चे एग्ज़ाम है वो है आपका होने जा रहा है, जिसकी थ्री थाउजेंड प्लस पोस्टें आने वाली हैं। सो मोर देन इनफ है, आपको तो बस एक ही चाहिए। आरआरबी का भी आपको पता है कि कभी भी रिलीज हो जाएगा सिक्स सेवेंटी एट इस रिजल्ट के बाद, ईएसआईसी के रिजल्ट के बाद इसके फॉर्म ही ओपन होने हैं। सो रेडी हो जाओ। सिक्स सेवेंटी एट इसकी पोस्टें हैं आरआरबी की। जिपमर का एग्ज़ाम भी आपके सामने आ चुका है, सो वो भी आप रेडी हो जाओ करने के लिए प्रिपरेशन, ठीक है। प्रिपरेशन के लिए अगर आपको अच्छे से करनी है तो आप इस नंबर पे कॉल या फिर मैसेज करके मेरे साथ जो है जुड़ सकते हो, मेरे से जो है क्लासेस ज्वाइन कर सकते हो। रेगुलरली ट्वेल्व थर्टी में यहाँ पे एमसीक्यूज़ भी करवाती हूँ अपकमिंग एग्जाम्स के, उसके लिए आप रोज़ वीडियोज़ भी देख सकते हो अगर आपको सेल्फ स्टडी करनी है। अगर आपको बैचेस ज्वाइन करने हैं तो आप इस नंबर पे कॉल या फिर मैसेज करके बैच भी ज्वाइन कर सकते हो। बैचेस की डिटेल मैं बता देती हूँ, एक है वन फोर डबल नाइन का बैच, एक है टू फोर डबल नाइन का बैच। बच्चे वन फोर डबल नाइन का बैच उनके लिए है जिनका बेसिक जो है वो क्लियर है, बस उनको ये नहीं पता कि हम इंपॉर्टेंट क्या करें। सो इधर मैं आपको इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की theory, MCQ classes, test series, doubt classes and previous year paper कराने वाली हूँ इस बैच में। और जो ये वाला बैच है इसमें आपकी फुल थ्योरी रहने वाली है, बेसिक से स्टार्ट करेंगे from A to Z, anatomy and physiology करेंगे, फिर हम सारे सब्जेक्ट्स की थ्योरी करेंगे, इंपॉर्टेंट टॉपिक्स करेंगे, एमसीक्यूज करेंगे, टेस्ट सीरीज। तो ये ऑल इन वन बैच है बच्चे, अगर आपको ज्वाइन करना है।
सो आप इस नंबर पे कॉल या फिर मैसेज करके बात करके आज ही ज्वाइन कर सकते हो। और अगर आप सेल्फ स्टडी कर रहे हो तो ट्वेल्व थर्टी एमसीक्यू की क्लास होती है रेगुलरली, आप वो भी देख सकते हो, ठीक है। अपकमिंग वैकेंसी की वीडियो मैंने डाली थी, नॉर्सेट है, आरआरबी है, जिपमर है, पंजाब वालों के लिए वैकेंसी आ चुकी है, हरियाणा वालों के लिए वैकेंसी आ रही है। सो आप बहुत सी वैकेंसी है आप लोगों के लिए, बिहार सी एच ओ की वैकेंसी जो है सो बहुत सारी है। कट ऑफ की अगर मैं बात करूँ तो कट ऑफ की बात कर लेते हैं हम यहाँ पे, कट ऑफ क्या रहने वाली है। तो वैसे तो कट ऑफ की वीडियो मैं आप लोगों को डाल चुकी हूँ, बट तब भी अगर आप देखो तो जो जनरल कैटेगरी है जिसको आप यू आर बोलते हो उसकी जो कट ऑफ है 150 से 155 हो सकती है, प्लस माइनस जो है 5 जा सकता है, मतलब 5 मार्क्स ऊपर 5 मार्क्स नीचे जा सकते हैं। अगर मैं बात करूँ ओबीसी कैटेगरी की तो 147 से 152 की जो है कट ऑफ जा सकती है, प्लस माइनस 5 रहेगा। ईडब्ल्यूएस वाले बच्चों की जो कट ऑफ है वो 140 से 145 तक की रह सकती है। एससी कैटेगरी वालों की 130 से 135 तक की कट ऑफ रह सकती है। एसटी वालों के लिए 120 से 125 की कट ऑफ रह सकती है और पीडब्ल्यूडी वालों के लिए 100 प्लस की कट ऑफ रह सकती है। सो, मेरा कट ऑफ का ये पॉइंट है क्योंकि मॉडरेट पेपर था, ना ज़्यादा टफ था ना ज़्यादा इजी था और लेंदी पेपर था। सो, अगर आप इतने मार्क्स ले रहे हो तो आप लोगों के अच्छे खासे चांसेस हैं, अदरवाइज आप बाकी प्रेपरेशंस करना स्टार्ट कर दो। बैचेस के लिए मैं I am always available आप लोगों के लिए। अगर आपको मेरे से पढ़ना है आप you better know that, ठीक है, कि रोज़ मैं यूट्यूब पे भी वीडियो अपलोड करती हूँ और आप बैचेस में भी पढ़ रहे हो। अगर आप सेल्फ स्टडी कर रहे हो तो 12:30 आपके लिए वीडियो भी आती है तो आप वहाँ से भी पढ़ सकते हो। सो आई थिंक आपके सारे के सारे जो डाउट्स है वैकेंसीज़ को लेके, एग्ज़ाम के रिजल्ट को लेके, अपकमिंग वैकेंसीज़ को लेके, और जो भी बच्चे बोलते हैं मैम आरआरबी की वैकेंसी आनी रही, आ रही है, आप लोग थोड़ा वेट तो करो, आप प्रेपरेशन तो स्टार्ट करो। जब उन्होंने नोटिफिकेशन निकाला है तो वैकेंसी क्यों नहीं आएगी। So it can come any time, any time वो आ सकती है। नॉर्सेट आपके सामने है, जिपमर आपके सामने है। सो, अ, अगर आपको इन्फॉर्मेशन सही लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना और एमसीक्यूज़ रेगुलरली देखो 12:30, ठीक है, ताकि आप सारी तरीके से इस चैनल का फ़ायदा उठा पाओ, अच्छे से आप पर, अ, जो है प्रिपरेशन कर पाओ। So that's it for this video. मिलती हूँ आपको एमसीक्यू की क्लास में कल मॉर्निंग में 12:30। That's it. So all the best and do hard work and make your parents proud on you. Thank you.